हलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर आपका डेटा फेर वेब प्रोग्रामिंग के फ्री कोर्स में जहां बात हम कर रहे हैं जावा स्क्रिप्ट वेलिडेशन को लेके और लास्ट टाइम अगर आपको याद है अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो आपको पता है कि हम हम लोग जो बात करने वह फॉर्म वेलिडेशन को लेके बात कर रहे हैं यह हमारा फॉर्म है जिस पर हमने मल्टीपल वेलिडेशन सभी अप्लाइ किया है जहां पर हमने ब्लैंक वेलिडेशन को चेक किया है कि कोई भी फिल्ड ब्लैंक नहीं होनी चाहिए राइट जहां प बात की थी कि बहुत सिधी आपके नंबर फिल्ड मोर्दन हंड्रेट है क्योंकि हम फिजिक्स के मार्क्स की बात कर रहे हैं तो यह सारे विलिडेशन सभी तक हम लोगों ने चेक किये हैं लेकिन लास्टेम भी मैंने आपको बोला था कि अब जो वैलिडेशन हम अपलाय करने वाले हैं वह यही की मानलो अगर यह मेरी क dio कोई भी निमेरीकल सेंद किया चाहें वह फिजिक्स के माбаक की बात हो ज़िबो कि मैं यहां पर अभी एक्सेप्ट कर रहा हूं नाम की जगर नंबर दे हूं राइट चले ठीके पासफ़ट कंफर्म पासफ़ट आपने सही दिया यह माक्स आपने गलत दे दिये राइट तो यह सारा डेटा जो है यदि आप ओके कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि अभी जो अप्लिकेशन है उसमें अभी भी कुछ चीजें मिसिंग है और वह यहां पर हम यही वेलिडेशन देखने वाले हैं कि आपके पास अगर कोई भी नुमेरिकल फिल्ड है तो उस पर कैसे वेलिडेशन लगाएंगे सो डैट जदी कोई आप करेक्टर एंटर करते हैं तो मैं अलर्ट मैसेज मिलना चाहिए और आपका फॉर्म जो है वो कि हमें यह चेक लगाना है कि यदि मेरा अईडी ब्लैंग नहीं है इफ आईडी नॉट इक्वल टू ब्लैंक तो मुझे यह चेक करना है कि बहुस कहीं मैंने उस आईडी में कोई गैरेक्टर तो एंटर नहीं कर दिये हैं तो उसका सिंपल सा लॉजिक है कि आपको उस पट किये यहां पर हमने क्या किया एक वैलिट नाम का वेरीबल लिया और इस वैलिट वैरिवल में हमने वह नंबर एक सबस्टे कर दिता मुझे पर ऑशिकल बात करना है एक वन बाई वन उसके हर एक करेक्टर को फैच करना है तो हमने यह पर सिंपल एक फॉर लूप अपलाए किया जीरो से लेके कब तक तो जो भी हमारी फिल्ड एसाइड डॉट इसमें एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ी है हर टेक्स बॉक्स के प्रॉपर्टी होती है लेंथ प्रॉ से करेंगे से प्रॉबर्टी हो सबसे पहले कि मुझे वन बाइवन सारे करेक्टर फैच हो के मिल रहे हैं नहीं मिल रहे हैं राइट दीखें सिंपल सा लॉजी के हमने क्या लगाया कि यदि आपका आईडी फिल्ड ब्लैंक नहीं है तो फिलाल इस वैलिट को भी अभी आप दो मिनिट के लिए छोड़ो हमें उस बॉक्स के हरे करेक्टर को एक्सेस करना है तो एक फंक्शन है इस काल क्यारेट फंक्शन को लेट सी प्राक्टिकली में आपको बदाता हूं यह चीज यह देख ठीक है यहां पर मुझे क्या लाउट करना है केवल नंबर अब देखे क्या किया हमने जो क्यरेक्टर आपको वन बाइवन मिल रहे हैं हम यह पूछते हैं कि बॉस आप वैलीड में मुझे उसका इंडेक्स नंबर बताओ सुनना द्वान से concept क्या है कि वैलीड में आपके पास एक स्ट्रिंग है एक नंबर की स्ट्रिंग है इसमें हर एक करेक्टर एक इंडेक्स नंबर पर है 00 positionपन वन वन पोजिशन पर है करेक्टर मुझे मिला है उसका वैलीड में इंडेक्स नंबर क्या है यदि वो करेक्टर वैलीड में होगा तो उसका इंडेक्स नंबर होगा और अगर आपका करेक्टर वैलीड में एक्जिस्ट नहीं कर रहा है तो उसका इंडेक्स नंबर नहीं होगा और अगर इंडेक्स न एक मान लो मैंने दिया 3 तो 3 Concernia number three होगा 7 तो 7 Sun studies सबनीर होगा लेकिन अगर मैंने दिया मान लो जेड़ इस में नहीं 20 मालव बट। नहीं है ना तो मुझे मीलेगा माइनास वन हमें यही करना है किलें मैसेज दी दिया और 튀омина नंबर अ्लाउड इन आइडी एंडी टिक है ओनि लिमबर अलाओड इन आइड और वापस três फोकस आइडी पर हीसे ट करना है तो यहां पर हमने वापस से फोकस आइडी पर ले लिया ठीक है और एक मैंने आपको याद करो function बता हो कि जिससे आप उसको सिलेट कर सकते हैं सिदिस वन यह हमने एक सिलेक्ट फंक्शन देखा था यह डॉक्यूमेंट डॉट गेट इलिमेंट पर आइडी तो हमने फोकस सिलेक्ट कर लिया कहां पर इस टी आइडी पर ठीक है मतलब यह दोनों कॉंसेप्ट हम लास्ट ने देख चुके हैं तो आई होप इस कॉंसेप्ट को आप समझ पा रहे हैं केवल यह नया कॉंसेप्ट यह है कि आपको यह चेक लगाना है कि बॉस कहीं मैंने आइडी में क्यरेक्टर तो इंटर नहीं कर होगा पर यह तो क्यरेक्टर इंटर करने के लिए हमने एके करके हरे करक्टर को फैच किया और एक वैलीड नाम के वेरियवल में वह नंबर ले लिए जो उसमें आपको अलाउट करना है में आपको नमबर it कि करना और उप यह और और आपने वन बाए-1 केरेक्ट chreens कि और यहां से return कर दो false ताकि आगे कोई चेक लगाना ही ना पड़े return false तो अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यदि मैं इस application को run करता हूं ठीक है if I run this अब मैंने इसमें number दिया मान लो B या 1 B 02 ठीक है submit क्या उसने only number allowed in ID और यह select कर दिया तो यदि आपने number के अलावा कोई भी character दिया तो यह एक्सेप्ट नहीं करेगा suppose मैंने यहां पर लिग दिया विवेक ठीक है उसने सीधे message दिया only number allowed in ID field तो यहां पर आप ID में अगर मैं देता हूं 102 तो यह valid है अब उसने जो message दिया है वह नेम के लिए दिया है कि name should not be blank तो concept आपको समझ में आ रहा होगा कि जब भी आपको किसी numerical field में यह validation लगाना है कि उसमें number के लावा कोई भी data acceptable नहीं होना चाहिए सब्सक्राइब आपको कुछ नहीं करना है कि यहां पर आपको चेंज यह करना है कि नाओ इस एस फिजिक्स जो आपका variable है वह एस फिजिक्स है ठीक है और यहां पर अलेट में में सेज देना अउनली नंबर अलाओड इन फिजिक्स मांक्स ठीक है और फोकस वापास हमने फिजिक्स पर सेट कर दिया सब्सक्राइब कर सकते हैं तो नुमेरिकल वैलिडेशन बहुत इंपोर्टेंट है कई बार आप जब बनाओगे तो देर आर मल्टीपल फिल्ड जहां पर आपको उसमें केवल नंबर अलाउट करने होंगे तो हाव टू चेक दिस वैलिडेशन आई होप आपको समझ में आ रहा है राइट लेट लेट सी एक बार इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं दो फिल्ड के लिए म एक ब्रैकेट कम लगाया है यहां तो यहां पर अगर एरर हे भी तो वह एरर शो नहीं करेगा तो इसलिए आपको बहुत केरफुली कोड लिखना पड़ता है अब मैंने लिखा 101 एन सब्सक्राइब अगर मैंने यहां नंबर दिया यहां सही लिखा पासफ़र्ट सही दिया पासवर्ट सही दिया फिजिक्स में लिख दिया मान लो हलो ठीक तो अगें शीदिशी दिस वन ओन ओके एक विल नौट चेक दिस फिजिक्स के मार्क्स इसका मतलब है कि वह सॉझिक्स को चेक इस लिए नहीं कर पार है क्योंकि हमने इस आईडी का क्यरेक्टर मांगा है जबकि हमय चैरेक्टर आई सप्रिक्स का कॉपी-पेस्ट में भी थोड़ा सा सोचना पड़ता है ना हमने कॉपीपेस तो कर लिया लेकिन यहां पर चेंज नहीं किया था इसलिए उसने फिजिक्स की जगा आईडी से क्यरेक्टर निकाले तो वो तो वैलीडी थे ना भी हम वन जिरो बनी देके आ रहे थे नौ इस ओके चलिए देखते हैं आउडीन फिजिक्स मार्ग रइट अब मैंने अगर नंबर दिये तो सेम वेलिडेशन मुझे केमेस्टी के लिए भी लगाना पड़ेगा अभी में केमेस्टी में मानलो हलो लिख रहा हूं तो यह एकसेप्ट कर लेगा ठीक है यह मैंने यहां पर अगर कुछ लिग दिया म लोग लिख दिया तो यह यह भी एकसेप्ट कर लेगा से इस फॉन फॉम पूस्ट हो गया तो अभी अपने केमेस्टी और मैट्स पे यह वेलिडेशन नहीं लगा है तो कुछ नहीं करना है तो आपको यह चोटा सा कॉनसेप्ट समझ में आया है और यह चोटा नहीं है आप चाहें तो इस टेक्स कंट्रोल को भी यूज कर सकते इंपूट टाइप इकवल टू नंबर यह जहां पर वो नंबर के लावा कोई दूसरा डेटा एकसे नहीं करेगा बट हाव दिस एक्चुली कोड कैसे लिखेंगे डाट इस मोर इंपॉर्टेंट क्योंकि तेखिए मैं आपको हमेशा एक चीज बोलता हूं कि कोई भी टेक्नोलाजी जब आप पढ़ेंगे ना तो दो तरीके से पढ़ना पढ़ेगा एक कंपनी में जाने के लिए और एक कंपनी में रहने के लिए जब इंटर्वी होगा तो वहाँ पर आपसे यह कोड भी पूछे जा सकते ह हो आपको यह पता होना जी कि pra देशन कोट किस तरीके से लगा जाते हैं तो आजिए होप आपको यह कॉंसेप्ट समझ में आया है कि कि किस तरीके से हम एक निमेरिकल फील्ड के वेलिडेशन को चेक कर सकते ठीक हैं अब इसके बाद जो एक्स्ट के मानबब को लिख रा हू लेकिन नमबर की जगह नाम की जगह मैंने 102 लिखा है अगला पेज ओपन कर दिया तो यहां पर अब हमें यह चेक करना है कि बहुत character validations किस तरीके से लगाय जाता है क्योंकि कई बारे जब आप form fill up करेंगे तो दिर आर लॉट अफ फिल जहां पर character values होंगी और बहां पर आपके numerical allowed नहीं होना चाहिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स लेक्टर में इसी concept के साथ कि हाव टू अपलाए character validations in form using JavaScript ठीक है तो आई होप आपको यह concept समझ में आ रहा है validations बहुत important concept है client side validations किस तरीके से हम यूज़ करते हैं यूजिंग जावा script समझ में अगर आ रहा है तो प्लीज वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें और बने रही है स्कोर्स के साथ क्योंकि अभी बहुत important concept आगे हम discuss करने वाले हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स लेक्चर में तिल देन टेक क्यार बबाए